सचिन पाइलेट के अंचन पर बैठने पर केंद्रिय मंत्री अनुराग्ठाकुरी ने कहा कि अशोग गहलोध की सरकार ब्रष्टाचार के लिए जाने जाती है राजस्तान में कानून विवस्ता चर्मरा गए है महिलाओं के साथ उत्पीडन होने जैसे गटनाएं वहाँ पर हो रही है और पुलिस हाथ पर हाथ रखे बैठी हुई है देखिए आशोग गहलोध की सरकार तो किबल ब्रष्टाचार के लिए जानी गई कानून विवस्ता चर्मरा गए महिलाओं के साथ उत्पीडन होना और सरकलम कर देने जैसे घटनाएं वहाँ पर होना हाथ पर हाथ रखकर पुलिस वहाँ की बैठी रही एक नहीं अनेक स्कैम वहाँ पर पेपर लीक के हुए जॉब घोटाले में उनके ही मंत्रियों परिवारों के नाम आए वैक्सीन की जो ब्रष्टाचार हुआ उराज्यस्तान उसमें सबसे आगे नजर आया आशोक एहलो जी की सरकार कॉंग्रेस भी उनसे शुटकारा पाना चाहती थी लेकिन नहीं पापाई सचिन पाइलेट ने तो पहले भी मोर्चा खोला था लेकिन कदम पीछे हटा लिये थे आशा करते हैं इस बाद ठीके रहेंगे